तो वहीं बड़ी ज़ानकारी जो जिन से मिल रही है उससे भी आपको रूबरू कराते हैं देखे बड़ी ज़ानकारी जिन से सामने आ रही है पंजाब के बाद हर्याना में जुलाया गया जियो टावर बड़ी खबर जलालपुरा गाउं में जियो टावर में आग लगाई गई है पराली डालकर फूका गया जियो कमपनी का टावर बड़ी जौनकारी आपके टीवी स्क्रीन पर टावर का कंट्रोल रूम जलने से इलाके में नेटवर्क गायब है बड़ी खबर आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको बता रहे हैं जो जिन्ट से मिल रही है पंजाब के बाद हर्याना में भी जलाया गया जियो टावर बड़ी जौनकारी है ये तस्वीरे आप देखे हैं ये तस्वीरे जिन्ट से हम आपको दिखा रहे हैं जलालपुरा कलागाह का ये पूरा मामला बतायाएब जहा रहा है पराली डालकर फूका गया है जियो कमपनी का टावर दरसल किशानों ने ये टावर फूका है टावर का कंट्रोल रूम जलने से पुलिस ने अग्याद के खिलाफ केस भी दर्च कर लिया है तमाम जानकारे के साथ रोताश मेरे साथ जुड़ गए है उनका मैं रुख करूँगे रोताश क्या कुछ जानकारे फिलाल आपके पास किसानों ने जियों के टावर में आग लगाई है को बताना चाहूंगा जिस तरीके से जलालपुरा गाउं में बीते रात पर टावर पर आग लगा दे गए और आसपासक चेतर में इसे आरेंजी भी गायब होगी बात की जाए तो आगजीनी के से गटना में टावर कंट्रोल के पूरी तरह से जल गया टावर में लगे आग को कान की जिस तरीके से टावर हो पूरा कंट्रोल रूम जिलने इसे आसपासक चेते में रेंच लिगा लागे कंपनी की तरफ से अग्यातवी ते गलमावला दर्ज कर जाप शुरू कर दी गया है जिस पर गाया देगा जिस पर गाया है जिस पर कंट्रोल रूम में आग लगे तो उसके बाद उपकंड जल गए जिस तरीक प्राली डाल कर आग लगा अग्यात विक्ति खिलाब मामला दर्ज कर लिया जी बहुत शुक्रियार होता शाप का तमाम जानकारी के लिए तो ये बड़ी जानकारी जो जिन्द से साबने आ रही है दरसल जिन्द में बताईए जो आ रहा है कि जियो का टावर जिसको पराली डाल कर जला दिया गया झाल